नमस्कार। शुक्र का कर्क राशि में गोचर हो रहा है। शुक्र कर्क राशि में 30 मई 2023 की रात्रि लगभग सात बज के चालीस मिनट पर प्रवेश कर जाएँगे। जब भी शुक्र अपनी मित्र बुध की राशि मिथुन से निकलकर चंद्रमा के अधिकार रखने वाली राशि कर्क में प्रवेश करते हैं तो क्या प्रभाव देते हैं हम इस वीडियो में जानेंगे। यहाँ पर 7 जुलाई 2023 की प्रातः लगभग लगभग 4 बजे तक शुक्रदेव रहेंगे और फिर कर्क राशि जो है चंद्रमा की राशि है और उसके बाद आएगी सिंह राशि जो कि इसके स्वामी होते हैं सूर्य, उस पर प्रवेश कर जाएँगे शुक्रदेव। शुक्र सुख, लग्जरी, पैसा, धन देने वाली, खुशियाँ देने वाली एक ग्रह है और शुक्र एक स्त्री तत्व ग्रह है और कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा भी स्त्री प्रधान है। तो स्त्री ग्रह स्त्री ग्रह की राशि में जा रहा है। कर्क राशि में शुक्र का गोचर मध्यम माना जाता है, बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देता तो खराब भी नहीं देता, 50-50। जल तत्व की कर्क राशि में कफ प्रकृति में शुक्र का प्रवेश होगा जिससे वर्षा की स्थिति बनती है। अब जैसे ही जाएँगे तो आप देखिए मानसून भी आ जाता है, बारिश वारिश भी होनी शुरू हो जाती है। शुक्र दैत्यों के गुरु हैं, दैत्यों के गुरु हैं शुक्र। और शुक्र ग्रह मीन राशि में उच्च के होते हैं, कन्या राशि में नीच के माने जाते हैं, वृषभ राशि और तुला राशि पर अपना पूरा अधिकार रखते हैं और केंद्र में बैठकर मालव्य योग का निर्माण भी करते हैं और मकर और कुंभ लग्न के लिए योग कारक ग्रह बन जाते हैं शुक्र। शुक्र का मेन काम है भोग, विलास, मौज मस्ती, लग्जरी, खुशियां, पैसा, धन दौलत, यानी मौज मस्ती, हंसी, शादी के बाद पति पत्नी का सुख, एक दो इंसानों के बीच में जो सुख पनपता है, जो खूबसूरती पनपती है वो शुक्र है, हरियाली शुक्र है। तो अब ये परिवर्तन होगा तो कर्क राशि में जब शुक्र जाएँगे मिथुन से निकलकर तो सभी महिला पुरुष बच्चों पर कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ेगा, वही मैं आपको बताने आया हूं इस वीडियो में। तो क्या प्रभाव पड़ेगा आपकी राशि के अनुसार जानते हैं, या जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप सभी लोग अपनी जन्म कुंडली बनवाने के लिए, मुझसे बात करने के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर वही जो आपको स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहे हैं। अब बात आपकी राशि की। तो मकर राशि के जातकों के लिए शुक्र योग कारक ग्रह की भूमिका निभाते हैं और वर्तमान गोचर में सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे। शुक्र जब भी सप्तम भाव में जाते हैं तो स्नेह, आकर्षण और अनुग्रह से भरे हुए सुखी वैवाहिक जीवन की एक नींव रखते हैं।
इस समय में पति पत्नी एक दूसरे की भलाई की बात करेंगे, आपकी जनता की भलाई की बात करेंगे। रिश्तों में बहुत समझ और बहुत सहानुभूति होती है, जैसे उम्र बचपन की और लेकिन बातें बड़ी बड़ी करेंगे आप, बहुत गंभीर हो जाएंगे। आनंदित जीवन का अनुभव करेंगे, एक दूसरे की गलतियों के ऊपर पर्दा मार डालेंगे। अगर कोई एक गलत है तो दूसरा सीधा हो जाएगा, एक टेढ़ा है तो दूसरा झुक जाएगा, एक खड़ा है तो दूसरा बैठ जाएगा, एक गंदी जबान बोलेगा तो दूसरा कहेगा मीठा मीठा बोल, यानी एक दूसरे को समझेंगे। आप लोग संकट आएंगे, परेशानी आएगी तो एक दूसरे के साथ देंगे, यानी कि भाग जाएंगे। दोनों मिलकर संकट का सामना करेंगे ताकि छुटकारा मिल सके संकटों से। अपनी अच्छी और अपनी बुरी दोनों बात आप अपने जीवन साथी के साथ साझा करेंगे, अपने बॉस के साथ साझा करेंगे, अपने परिवार के साथ साझा करेंगे। अच्छा और बुरा दोनों आप बताएंगे। सातवें भाव में शुक्र का प्रभाव रिश्तों को मजबूत बनाने की बहुत महत्वपूर्ण कोशिश करता है। आप कभी भी अपने हित के लिए किसी के साथ विश्वासघात नहीं करेंगे और एक दूसरे के साथ गहरा प्यार निभाएंगे। शुक्र की उपस्थिति कई बार यहाँ पर क्या होता है, जब शुक्र खराब होता है आपकी जन्म कुंडली में तो प्रतिकूल प्रभाव भी लाती है और रिश्ते को खराब भी कर देती है। बहुत जल्दी जल्दी आप लोग एक दूसरे से बोर भी होने लगते हैं अगर शुक्र खराब हुआ तो। आप अपने जीवन साथी से नजदीकियां बढ़ती हुई देखेंगे। मजबूत शुक्र रोमांस को बढ़ाएगा, मजबूत शुक्र जो है विवाह के संबंधों की तरफ अग्रसर करेगा, एक दूसरे को मनाने की कोशिश करेंगे। और आप देखिएगा व्यवसाय में काफ़ी उन्नति तरक्की होगी आपके। आप अपने व्यापार में काफ़ी बड़ा करेंगे, आप कुछ व्यापार में कोई नया कुछ अपना सकते हैं। प्रेमी युगल जोड़ों के लिए सोने पे सुहागा वक्त होगा। किसी को नया रिश्ता मिल सकता है, कोई किसी को प्रपोज कर सकता है, आपके काम बन जाएंगे, प्रेम विवाह हो जाएगा। आप कार्य क्षेत्र में अपनी गुण और अपनी प्रतिभा को दिखाने वाले इंसान होंगे। आपकी बात मानी जाएगी, खुशी की लहर होगी, मनमानी से आप अपने काम करवा लेंगे, मन के काम आपके बनेंगे। हाँ, कई बार मनमानी के चक्कर में छोटा मोटा नुकसान भी हो सकता है, तो उतनी मनमानी करें जितना जरूरत हो। आप देखेंगे कि आज परेशानी है तो अगली सुबह उस समस्या का हल भी मिल जाएगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो आप लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करेंगे, मोहब्बत करेंगे, काम को अच्छा करेंगे। जिनका शुक्र खराब होगा वो शिकायत करेंगे, जिनका शुक्र अच्छा होगा वो प्यार करेंगे। तो अपनी कुंडली को देख लीजिए कि शुक्र अच्छा है या खराब है। जिनका शुक्र अच्छा होगा वो पत्नी के साथ बाहों में बाहें डालकर बैठेंगे, जिनका शुक्र खराब होगा वो पत्नी के साथ लड़ाई झगड़ा करेंगे, ये भी जान लीजिए। एक मजे की बात आपको ये भी बता देता हूँ, अगर शुक्र अच्छा है तो वैवाहिक जीवन में भरोसा होगा, एक दूसरे के प्रति सम्मान होगा। शुक्र खराब है तो सम्मान नहीं होगा। अगर शुक्र अच्छा है तो आपका मनपसंद जीवन साथी मिल सकता है, अगर शुक्र अच्छा नहीं है तो नहीं मिलेगा। वैसे यहाँ पर शुक्र बहुत अच्छे परिणाम देता है, तो पहले घर पे दृष्टि होगी तो अच्छा रहेगा। आपका पैसा काफी हद तक अपने जीवन साथी पर यानी महिलाओं पर खर्च होगा। आप लोग का जिनका भी काम टेंट का है, ब्यूटी पार्लर का है, विवाह संबंधित काम है, शुक्र संबंधित काम है, खूब पैसा कमाने वाले हैं। एक आंख की महिला, जिनकी एक आंख होती है, या काली सांवली महिला आपके लिए किस्मत का दरवाजा खोल देंगी।
आप अपने जीवन साथी के साथ ईमानदारी बरतिएगा। ससुराल से रिश्ते रखिए, लेकिन ससुराल से पैसों का लेन देन या बिजनेस मत करिएगा। कला प्रेमी होंगे, सुंदर पत्नी भी मिल सकती है अगर शुक्र अच्छा है। पार्टनरशिप के कामों में लाभ होगा, यात्रा से लाभ होगा। साला, अगर आपका साला है तो साले के साथ बिजनेस मत करिएगा। किसी की जमानत मत लीजिएगा, मुफ्त में कुछ भी स्वीकार मत करिएगा। बछड़े वाली गाय का दान कर सकते हैं, जो पहनते हैं उसका ध्यान रखिए। आप चाहे कितने भी क्रोधी क्यों ना हो, लेकिन आपकी पत्नी आपकी बॉस होगी। पत्नी सख्त स्वभाव की हो जाएंगी इस समय में। ससुराल से रिश्ते खराब हो सकते हैं। गाली गलौज करने वाली स्त्री तब मिलेगी, घर में कलह कलेश तब होगा जब शुक्र खराब होंगे। सख्त स्वभाव और अड़ियल स्वभाव की वजह से आपकी जुबान से कोई गंदा शब्द निकलेगा, या घमंड में या शुक्र खराब होने की वजह से आपकी जुबान से कोई गंदा शब्द निकलेगा जो आपकी बर्बादी का कारण बनेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में शुक्र अशुभ है तो इस समय में क्या होगा वो मैं बता देता हूं। पहले तो आप जोरू के गुलाम बन जाएंगे। दूसरा, आपके घर में आपकी नहीं चलेगी, मायके वालों की ज़्यादा चलेगी, यानी पत्नी की ज़्यादा चलेगी। आप पे झूठे इल्जाम लग सकते हैं। अगर आपका शुक्र खराब होगा तो आप एक दूसरे की कमियां निकालेंगे, तू तुझ में ये कमी, मुझ में ये कमी, तेरे में वो कमी, प्यार नहीं तकरार होगी। एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे को परेशान करने की कोशिश करेंगे। ये कब होगा? जब शुक्र खराब होगा। और जिनका शुक्र अच्छा होगा वो तो प्यार मोहब्बत की बातें करेंगे, नौकरी व्यापार में तरक्की करेंगे। और जिनका शुक्र खराब होगा वो अपनी बीवी को देंगे गाली और बाहर बजाएंगे किसी और के साथ ताली, यानी कि किसी और के साथ होगा हाथों में हाथ, घर में होगा गाली गलौज। तो इतना प्रभाव पड़ता है ग्रहों का। तो और बाकी देखिए, जिसका गृहस्थ अच्छा उसका काम धंधा अच्छा, जिसका गृहस्थ खराब उसका काम धंधा भी खराब। नौकरी व्यापार में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से चलेगा। परिवार बचाने की कोशिश करिए, चरित्र को अच्छा रखिए और माँ सरस्वती की आराधना करिए ताकि बुद्धि भ्रष्ट ना हो। हनुमान जी की उपासना करिए ताकि शत्रु आप पे हावी ना हो। मौज करिए, समय आपके लिए अच्छा है। अगर शुक्र आपकी जन्म कुंडली में खराब है तो दिक्कत हो सकती है। अपने शुक्र को और अन्य ग्रहों को सही करने के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं, क्योंकि अगर शुक्र अच्छे तो सारे सुख अच्छे और शुक्र गए तो फिर आपकी बैंड बजी। तो शुक्र को अच्छा रखने के लिए अपने जन्म कुंडली की जांच कराइए, सही उपाय करिए और इसी महीने नहीं सारी जिंदगी सुखी रहिए। नमस्कार, राधे राधे।